हम लोग डिवाइन पे काफ़ी जगह से कहीं अच्छा hair transplant कर सकते हैं। कैसे? इस वीडियो को देखिए, अगले दो मिनट में आप भी मानेंगे कि कुछ तो बात है डिवाइन में जो औरों से बेटर रिजल्ट दे पाती है। मेरा नाम डॉक्टर अमित है, मैं एक प्लास्टिक सर्जन हूं और हमें ग्यारह साल का एक्सपीरियंस है hair transplant procedures में। लास्ट वीक मैंने एक यूट्यूब पे वीडियो पोस्ट किया था जिसमें मैंने एक क्लिप दिखाई थी जिसमें दो प्लास्टिक सर्जन्स, मैं और डॉक्टर विक्रम, साथ में एफ यू ई प्रोसेस कर रहे हैं एक पेशेंट के लिए। सो आप समझ सकते हैं कितनी इंपॉर्टेंस देते हैं हम एक hair transplant को, जिसमें दो प्लास्टिक सर्जन्स अपने स्किल को और अपने रिसोर्सेज को यूज़ करके पेशेंट्स को बेस्ट रिजल्ट दे पाते हैं। एक और अब चीज़ बताऊंगा आपको जो हमने कॉन्सेप्ट अब शुरू किया है, हम पिछले दस साल से कर रहे हैं, लेकिन अब एक प्रॉपर उसको चेकलिस्ट फॉर्म में क्रिएट किया गया है, वो है टीम लीडर कॉन्सेप्ट और एक क्वालिटी कंट्रोल कॉन्सेप्ट। जो टीम लीडर का कॉन्सेप्ट है वो ये है, मैंने हर सर्जरी से पहले छब्बीस पॉइंट ऐसे बनाए हैं जो कि टीम लीडर मैनेजर एक अपॉइंट किया जाता है हर सर्जरी से पहले, वो उन छब्बीस पॉइंट्स को बिल्कुल रिगरसली स्ट्रिक्टली चेक करता है। इससे इंश्योर होता है कि हम कोई भी चीज़ मिस ना कर दें और पेशेंट के केयर में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये मैंडेटरी है कि ये सारे के सारे छब्बीस पॉइंट स्टार्ट क्लियर हो बिफोर ट्रांसप्लांट स्टार्ट हो सके। और इसकी मॉनिटरिंग हमारा एम I S system करता है, जो मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम है। मैं अगले वीडियो में आपको उसके बारे में थोड़ा सा बताऊंगा, तो आप जरूर देखें कि वो किस तरह एक पेशेंट को हेल्प करता है। सो, मैंने पेशेंट की सारी प्री रिक्विजिट्स, ऑपरेशन थिएटर की पूरी प्री रिक्विजिट, सारा सामान, इक्विपमेंट, सब कुछ इस चेकलिस्ट के थ्रू सेंट परसेंट करेक्शन कर दी है। जो दूसरा हमारा कॉन्सेप्ट है वो है क्वालिटी कंट्रोल का। जो मेरे सीनियर मोस्ट असिस्टेंट हैं उनको डेजिग्नेट किया जाता है कि वो क्वालिटी कंट्रोल को फॉलो करें। इसमें स्टेप्स दिए गए हैं किस तरह के ग्राफ्ट होने चाहिए। जैसे अब देखें, अगर इस ग्राफ्ट को देखें, इसमें दो अलग अलग ग्राफ्ट हैं एक ही बंच में, और इसमें इंडिविजुअल ग्राफ्ट है। तो ये सही ग्राफ्ट है, ये गलत ग्राफ्ट है। तो वो जो क्वालिटी कंट्रोल में वो क्या करते हैं, मेरी टीम के जो बाकी असिस्टेंट्स हैं जब वो बालों को सेपरेट कर रहे होते हैं तो एक एक ग्राफ्ट की चेकिंग होती है, काउंटिंग होती है, फॉलिकल की काउंटिंग होती है, ग्राफ्ट की जैसे मैंने कहा काउंटिंग होती है, और जो गलत ग्राफ्ट है उनको दोबारा प्रोसेस किया जाता है, और जो असिस्टेंट गलत ग्राफ्ट ज़्यादा निकाल रहा है उसको अलग से ट्रेनिंग कराई जाती है, उनको थोड़े दिन के लिए हम बेंच से हटा देते हैं ताकि वो करेक्शन कर सकें। सो हमारे लिए ये क्वालिटी मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। जब इम्प्लांटेशन के टाइम पे कोई भी ग्राफ्ट हमें लगता है ठीक नहीं है, हम उसको अलग कर देते हैं, उसको काउंट नहीं करते हैं। तो मल्टीपल स्टेप्स पे चेकिंग होती है ग्राफ्ट्स के काउंट की, ग्राफ्ट की क्वालिटी की। सो इससे इंश्योर कर पाते हैं कि हमारे हर पेशेंट में हम सिर्फ बोलते नहीं है कि रिजल्ट पूरा आएगा, हम एक्चुअली प्रूव कर पाते हैं और एक्चुअल हंड्रेड परसेंट रिजल्ट हम दे सकते हैं। तो अगर आपको कुछ कॉन्फिडेंस आया है ये बातें सुन के कि हम लोग आपको एक बेटर रिजल्ट दे सकते हैं, तो आ, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। प्लस मुझे अगर कांटेक्ट करना है तो मुझे आप फ़ोन या व्हाट्सएप कर सकते हैं nine eight double one double nine double four one seven पे। मेरा नाम डॉक्टर अमित है और मैं एक प्लास्टिक सर्जन हूँ।